आप देख रहे हैं दखल न्यूज लोग समामे शुक्रवार को राहूल गांदी के उस बयान पर हंगामा हुआ जिसमें उन्होंने कहा कि मेक इंडिया की जगह भारत रेप इंडिया में तबदील हो गया है मोधी सरकार के राज में भारत रेप कैपिटर हो गया है इस बयान पर किंद्री मंतरी इसमती इरानी के नितरत में महिला सांसरों ने हंगामा किया और राज गान्दी से माफि की मांग की इसमती ने कहा महिलाओं को राहल ने बदराम किया है हर भाई और हर बेटा दोश्क्रमी नहीं होता इस बीच भाशपास सांसरों ने भी कहा कि राज गान्दी को यह क्या हो गया है यह कैसा बयान है उन्होंने लोकसवाई स्पीकर से मांग की कि इस बयान के लिए राहूल को सजा मिलना चाहिए रक्षामंती जाजनास सिंग ने कहा कि राहूल का बयान शर्मिन्दा करने वाला है इस मुद्दे पर रास्वा में भी हंगामा हुआ और कारवाई कुछ दिर के लिए इस्तगित करना पड़ी हाला कि राहूल गांदी ने माफी मांगने से इंकार कर दिया है उनका कहना है कि भाशपा आसाम में फैली हिंसा से ध्यान बठकाने के लिए ऐसा कर रही है पहले सुनिए राहूल ने क्या कहा था देखिए जहां भी आप देखो देश में नरेंद्रमोदी ने कहा था मेक इन इंडिया जहां भी देखो में इंडिया नहीं भीय आप है रेप इन इंडिया रेप इन इंडिया जहां भी देखो अगबार खोलो जारकण में महिला पर बलतकार उत्तर प्रदेश में देखो नरेंद्र मोदी के MLA ने महिला का रेप किया उसके बाद गारी का एक्सेलेंट हो गया नरेंद्र मोदी एक शब नहीं बोलता हर प्रदेश में हर रोज रेप इन इंडिया नरेंद्र मोदी जी कहते हैं बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ मोदी जी आपने ये नहीं बता किस से बचाना है बी जे पी के MLA से बचाना है और ये देश को बाटते है दिन बर 24 घंटे ये देश को बाटने का काम करते है दिन बर 24 गंटें का यही काम है एक जाद को दूसरी जाद से लडाएंगे एक प्रदेश को दूसरे प्रदेश से लडाएंगे एक धन को दूसरे धन से लडाएंगे हिंदुस्तान को तोरने का बाटने का काम करेंगे 24 गंटा और फिर पूरा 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 पैसा अदानी अमबानी अदानी अमबानी अदानी अमबानी अदानी अमबानी राज सवा में भी सद्सों नारे लगाए कि राहूल गांदी मा भी मांगे इस पर सभापती वेंकरी नाइडू ने कहा कृपया उस्वेक्ती का नाम ना लें जो इस सद्रण का सदफ से नहीं है लोग सभा में इसमती ईरानी ने कहा कि इतियास में ऐसा पहली बार हुआ है कि कोई नेता ये कह रहा है कि भारती मेलाओं के साथ दुश्करम किया जाना चाहिए क्या ये राहूल गांदी का देश के लोगों के लिए संदेश है शुक्रार को संसत के मौजूदा सब्सका आखरी दिन है ये राश्ट के इतिहास में पहली बार हुआ है कि गांदी खांदान का एक बेटा सरयाम कहता हो आओ हिंदुस्तान में बलतकार करो आज मैं जब्धियाव से पूछना चाहती हूँ इस सदन के नेता है राहूल गांदी इस सदन के सांसर है क्या राहूल गांधी का ये वक्तव्य है कि हिंदुस्तान में हर पुरुष महिला का बलत्कार करना चाहता है क्या राहूल गांधी का ये वक्तव्य है और संदेश है देश की दंता को कि वो सारवजदी कावान करते हैं कि देश की महिलाओं का बलत्कार होना चाहिए अध्यक्ति जी आज ये मात्रे इस सदन की महिला और पुरुष तांसदों की गर्मा की बात नहीं है इस सदन का एक सदस्य पहली बार ये हिमाकत कर रहा है कि हिंदुस्तान की ओर्टों के बारे में उनका बलात्कार होना चाहिए कि अध्यक्ति आज़े इस सदस्य उतके मूँ से निकल रहे हैं कि अध्यक्ति आज़े इस सदस्य नहीं है कॉंग्रेस विदायक आरिफ मसूत के बयान पर पूर मंत्री नरुक्तम मिश्रा ने प्रतिक्रिया देती हुए कहा कि कॉंग्रेस बिना सोचे समझे कैप पर प्रतिक्रिया दे रही है कॉंग्रेस देश में लोगों को भड़काने का काम कर रही है कॉंग्रेस के लोगों द्वारा बिल को लेकर ब्रहम फिलाये जा रहा है नरुक्तम मिश्रा ने कहा कि कैव नागरिक्ता देने का खानून है नागरिक्ता लेने का नहीं ऐसे में मुखमती कमलनात को यह पष्ट करना चाहिए कि वे देश तोलने वालों के साथ हैं या देश जोडने वालों के साथ उसकी भावना नागरिक्ता देने की यह नागरिक्ता समाप्त करने की नहीं है कांग्रेश के लोग पूरे देश के अंदर भ्रहम फैलाने की कोसिस कर रहे हैं देश के अंदर विवात पैदा करने की इस्तिती कांग्रेश के लोग कर रहे हैं जो अच्छी नहीं है संगठन के मुकिया होगने के नाते मानिक कमलाज जी को सोचना चाहिए और बताना भी चाहिए कहना भी चाहिए कि वो देश तोड़ने वाली तागतों के साथ है या देश जोड़ने वाली तागतों के साथ इसके पहले कॉंग्रेस विडायक आरे मसूद ने इस बिल का विरूद किया और काई ये देश इत्मे नहीं है मसूद ने कहा था कि अगर मदपुर्देश शरकार इस बिल का समर्संग करेगी तो वे विदान सबासदस सता छोड़ देंगे उन्होंने इस नियम के लिए सरकार को ही कोसना शुरू कर दिया उनका कहना था कि सरकार तो पागल है कुछ भी नियम निकालती है हाला कि बाद में उन्होंने इस बात को सुिकार भी किया कि कक्षा आठवी से बार्वी तक शाला में राष्ट्य धोज फेराना अनिवार रहे है हमारे आने उसको यहां बनाईगी तक है अब उन्हों हैं प्रशए बात करें उन्हों बनाईगाँ नियुक भी मैं तो हम पहली से नहीं कि विद्ल नेकर बार्वी तक है पहली से प्राइमरी लगती पहली से पांचवी तक नहीं जहता ढ़ा आई आप यह बात याद रखैये वोट दो हम याद रख़ रखंगी है वो धोने पीवा सlस्के कर दोस्टार से सबस्कर्णाइब है कि मारलि濪ेल तीक स्टाराना अनिवार तीक निवार है संतुको है कह capability और कोजिए झानकारी कि मैं हमारे कई? और् 새किवार उन्य पीवारा प्रदेश के सभी माध्मिक हाय सकेंट्री स्कूल में प्रति दिन अनिवारे रूप से राष्ट ध्वज फेराया जाएगा इस संबंद में स्कूल शिक्षा विभाग ने निर्देश भी जारी कर दिये इस मामले में जिला शिक्षा अधिकारी अर्विंद चौरागडे से बात करने के लिए उनके दफ्तर गए तो वे ओफिस से नदारत मिले दूरभाश उसे बात करना चाहा तो उन्होंने फोन रिसीव करना उचित नहीं समझा होशंग अबाद में हुई बेमौसम बारिष ने क्रिशी उपज मंडी में खुले में पड़ा हजारो कोइंटल धान गीला कर दिया खरीदी नहीं होने के कारण जिले भर की क्रिशी मंडियों में हजारो कोइंटल धान खुले में पड़ा है हालत यह हुई है कि जगा नहीं होने के कारण मंडियों में खरीदी बंद कर दी गई है धान बेचने आये किसान अपनी चॉली लेकर रात से मंडी में ही नहीं आ रहे है उनकी धान कब खरीदी जाएगी इसका कोई ठीकाना नहीं कि अधिकारी मंडी तरफ से कोई तिरपाल वगएरा कोई बेबस्ता नहीं है जैसे तेसे किसान धाकरा अपनी धान जो भी वेबस्ता हो रही है कि दस बार अट राली है और बाहर जो खुले में है जो बाहर तुलागवा माल है वो होगा तीन-चार हजार की बोरे करीब बोरस पानी में पढ़ा है गौर्टलव है कि दो दिसंबर से जिले भर में समीतियों के 24 केंद्रों के जर्ये समर्थन मूल पर धान की खरीदी की जा रही है बुद्वार तक केंद्रों पर 33,000 कुविंचल धान खरीदा गया जिसके बाद परिवहन नहीं होने के करण खरीदी बंद करनी पड़ी बारिश हुई और बड़ी मात्रा में ओले गिरे जिसकी हुए से किसानों की फसलों को भारी नुक्सान हुआ है वहीं बिर्सिंगपूर तैसिल के हिनोता गाओं में आकाशी वीड़ी गिरने से बरगत के प्रड़ के नीचे बंदी पांच बैसे और पांच गायों की मौत हो गई है बारिश के बावजूद रेलवे बोर्ड के खिलाब बैठे किसानों ने अपना अनुशित कालीन अंशन जारी रखा है किसानों ने आरोप लगाया है कि रेलवे बोर्ड द्वारा उनके साथ विश्वास घात किया गया है और जब तक उनकी मांगे नहीं मानी जाएंगी वे अंशन पर बैठे रहेंगे नर्सिंगपूर में हुई तेज बारिश के साथ ओला वरिष्टी ने किसानों की फसल को भारी नुकसान पहुचा आया है अचानक मौसम के बिगड़े मिजाज के कारण नर्सिंगपूर में कई गाउं में रवी की फसल के साथ साथ अन्य खड़ी फसलों को भारी नुकसान हुआ है तेज बारिश और वरिष्टी के कारण सरकों से लेकर खेतों में बर्फ विच गई है जिससे किसानों की फसले चौपट हो गई है इस बे मौसम बारिश ने किसानों के चेहरे पर चिंता की लकीरे ला दी है पहले से ही यूरिया और कर्ज माफी ना होने से परेशान किसान को अब नई परेशानी का सामना करना पड़ रहा है इस्थानी विधायक संजय शर्मा और जिला करेक्टर ने इलाके का दौरा किया और मौसम की मार्च से बरबाद ही फसल का आकलन किया साथ ही साथ किसानों को हर संभव मदद करने की बात कही सब्सक्राइब कर देखके आया हूं दास्ते में गयों के उचने के लिए हमारी टीमें आएंगी तो तीमें लगाएंगे जो कि पूरा चेतर का सरवे करके और जो मौज़ा संभाव होका जादा से जादा मौज़ा देलाने की लोगोश्च करें हर्दा में लाख रुपए खर्च कर गाओं में रहने के लिए पंचयाट सचीवों के लिए कार्याले बनाए रहे हैं इन कार्याले पर हमेशा ताले लट्के रहते हैं सरकार द्वारा गाओं के लोगों का जीवन इस तर उठाने के लिए बिविन तरीकों से प्रयास किये जा रहे हैं लेकिन इस विवस्था को संचालिट करने के लिए जिमेदार अधिकारी वा करमचारी इसे नजरंदाज कर खुले तौर पर मौज उड़ा रहे हैं हरदा जिले के ग्राम पंचायत मांगरूल में महीनों तक पंचायत भवन नहीं खुलता जिसकी वज़ा से विकासकार पिछड़ता जा रहा है सच्चिव के नाने को लेकर जनपत सीओ का कहना है कि इसकी जांच करवाई जा रही है उसके बाद कारवाई की जाएगी सच्च की स्कूल है वहां पर क्या आप बता रहे हैं कि वह गंदगी पढ़ी हुई है काफ़ी टाइम से तो वह सफाई क्यों नहीं करवा पा रहा है वह सफाई कर्मी नहीं आ रहा है तो यह दिखवा लेते हैं सडकों पर बहता नाली का गंदा पानी केंदर एवन प्रदेश सरकार की स्वच्छ भारत अभियान को मूचिडाता नजर आ रहा है सडकों का गंदा पानी लोगों के घरों में घुज रहा है जिससे तमाम संक्रमित बिमारियां छेतर में पाव पसा रही है स्कूल के समीप सडक पर कच्रे कूडे का ठेल लग गया है जिससे स्कूली बच्चों को वहां से निकलने में परिशानी का सामना करना पड़ता है पौधार उपण में सरकार लाख हो रुपे खर्च कर रही है लेकिन ग्राम पंचाद भवन पर लगाए गए पेड़ पौधी भी जीवित नहीं है पौधे देखरे के आभाव में सूख चुके हैं झाल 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 नर्सिंग पूर के बकास पूर्य मार्ग स्थित रेलवे ब्रिज से एक यूपती नीचे गिर गई जिससे उसकी मौत हो गई मृत्का का नाम डगमा बताया जा रहा है पौलिस ने मामले में मर्ग कायम कर प्रकण को जांच में ले लिया है बता जा रहा है कि यूपती अपने परिजनों के साथ रेलवे ब्रिज के ऊपर से लाइन किनारे जा रही थी इसी दोरान एक ट्रेन निकली तो यूपती को उसकी धमक लगी और वह ब्रिज के नीचे गिर गई नीचे गिने से यूपती के सिर पर गंभीर चोटे आए जिसके बाद यूपती को अस्पतार में भरती कराया गया जहां उसकी मौत हो गई मद्परदेश के आतिती विद्वानों ने भूपाल के शाजानी पार्क में कमलना सरकार के खिलाफ धरना प्रदशन शुरू कर दिया आतिती विद्वान नियमेती करन की मांग को लेकर सड़कों पर उतर आये हैं दरना देरे 21 अतिती विद्वानों ने फूख हरताल भी शुरू कर दिया अतिती विद्वान सामय करूप से मुंडन कराकर अपना दिरोध भी दर्श कराएंगे अतिती विद्वानों ने कॉंग्रस पर वादा चिलाफी का आरूप लगाया है इनका कहना है कि सरकार बनाने से पहले कॉंग्रस ने अपने वशनपत में कहा था कि उनकी सरकार आने पर आतिती विद्वानों को नियमित कर दिये जाएगा लेकिन जब लोग सिवाए आयोग के जरिये चाइनिक असिस्टेंस प्रोफेसर पद गरन करने पहुंच रहे हैं तो उन्हें कॉलेज से निकारा जा रहा है हम लोग नेट फ्लेट प्रीएटी सब कुछ है इन्हों ने हमें बच्छन दिया था कि हम बावं से लोगों जिसना कीड़ा गारी ग्रंत पाल और सिंपल पीजी वाले उनको हम तीम साल का समय देंगे चार साल का समय देंगे आप यूजी सी योगतार पूरी करें इसके पहले भी 245 में फिर सिंपल पीजी वालों को प्रोफेसर बनाए जा चुका है हर तरीके से हम इन से अड़िफ्ट करने के लिए तहियार थे हैं लेकिन आदाइनी ने अभी 12 अक्टुवर को हमारे धरने इफ्तल पर आकर बोला था कि आप लोग भी तेवाब पर फ़ही लोग क्या बोला था यही कि मीडिया हमारे फार्म ने हम इनके फार्म ने जूट कहफे बोल सकते हैं कैमरे में कुछ कैद हो रहा है लेकिन वो कैमरा फार्म कुछ उनका पता ही नी चला वो कहां गए बागफान कि पहले हम अच्च के दोना के निमितिकरण करेंगे उसके बाद हम व्यापम 2 वालों को जोइनिंग देगे इस सरकार को समझना चाहिए कि बीच सत्र में अधित्वानों के बच्चे इसकूलों में पढ़ रहे हैं उनकी फीज बर रहे हैं अब वो कहां जाएंगे दूसरे इसकूलों में उनको एड्मिशन कराएंगे प्रदेश की सरकार अधित्वानों के लिए दूरागरें से ग्रशित है हैट पहने इन कबूत्रों को डाना चुकते हुए देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे हैट पहने कबूत्रों को देखे जाने का मामला पहली बार 5 दिसंबर को सामने आया था लॉस बेगावस के रहने वाले बॉबी ली ने दो कबूत्रों को कावबोई हैट पहने हुए देखा इस बात में उनका ध्यान अपनी और खीचा एक कबूतर ने ग्रे रंकी और दूसरे ने लाल रंकी हैट पहनी हुई थी ली ने तुरंट हैट पहने कबूत्रों का वीडियो बनाया और सोशल मीडिया प्लैक्टफॉर्म फेस्बुक पर अपलोड कर दिया यह वीडियो देखते ही देखते तेजी से वाइरल हो रहा है अगले दिन हर कोई कावबॉय हैट पहने कबूत्रों की चर्चा कर रहा था इतना ही नहीं ली के पास कई एजिंसियों से फोन आने लगे जो उसके वीडियो का लाइसेंस लेना चाहती थी वीडियो के वारल होते ही अख़बारों ऑनलाइन न्यूज साइट पर भी इसकी खबर दिखाई जाने लगी जिसमें कहा गया कि कावबॉय हैट पहने रहस्यमई कबूतर लास बेगास पे घूम रहे हैं वे इन कबूतरों का एक मात्र लिंक रैगलर नैशनल रेजियो फाइनल से जुड़ रहा था जो उस समय शहर में हो रहे थे मगर पेशिवर रेजियो का वाइज एसोशेशन ने इस तरहा के स्टंट में किसी भी तरहा से शामिल होने की बात से इंकार कर दिया है आप देख रहे हैं दखलने ओड़ संगीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउ से शहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्डीती से कूटनेती तक दखलने ओड़ आपके हद आप देख रहे हैं दखलने ओड़ झाल झाल